तो हाय गाइस, मैं हूं एसके समा और आज हम सॉल्व करेंगे GeeksforGeeks problem of the day twenty June 2021 का question, merge two B S Ts, ठीक है, यानी कि बाइनरी सर्च ट्री। तो ये क्वेश्चन जो है आप आके यहाँ से पढ़िएगा ज़रूर, ठीक है, खुद से ट्राई ज़रूर कीजिएगा। क्वेश्चन बिल्कुल ही यहाँ पे स्ट्रेट फॉरवर्ड दिया हुआ है। आपको बोला गया है आपके पास दो बी एस टी है, ठीक है, आपको दो बी एस टी यहाँ पे पास किया है, बी एस टी यानी कि बाइनरी सर्च ट्री, ठीक है। आपको रिटर्न क्या करना है, आपको रिटर्न करना है उस, उन दोनों का एलिमेंट्स इन सॉर्टेड फॉर्म, ठीक है। तो जो B S T one, B S T two, इन इस ये दोनों बी एस टी का जितना भी एलिमेंट्स है, ठीक है, आपको उसे एक वेक्टर में रखना है। यहाँ देखो रिटर्न टाइप वेक्टर है, आपको उन्हें वेक्टर में रख के चुपचाप क्या करना है कि रिटर्न कर देना है, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, ठीक है। तो आइए जानते हैं कि सबसे पहले बी एस टी होता क्या है, ठीक है। तो बी एस टी यानी कि बाइनरी सर्च ट्री एक नॉर्मल ट्री ही होता है, सिर्फ इसका कंडीशन ये रहता है कि ये मान लो हमारा एक रूट नोड है, ठीक है, तो इसका जो लेफ्ट तरफ सब ट्री रहेगा, ठीक है, यानी कि यहाँ पे जो सब ट्री रहेगा इसका इस तरफ, इसमें जितना भी वैल्यू रहेगा ये आपका लेस देन किससे रहेगा, इसका वैल्यू से। इसका वैल्यू मान लो है एक्स, तो ये हो गया, ठीक है, ऐसे। और राइट तरफ, ठीक है, राइट तरफ जितना भी वैल्यू होगा, ये राइट तरफ जितना भी वैल्यू है वो ग्रेटर देन होगा एक्स से, ठीक है। तो ये कंडीशन होता है एक बी एस टी का। तो अगर आपको एग्जांपल चाहिए तो आइए मैं आपको एक बी एस टी बना के दिखाता हूँ। तो मान लो ये हो गया एट, ठीक है, इधर गया मान लो सिक्स हो गया, ठीक है, इधर गया मान लो ट्वेल्व हो गया, इधर नाइन कर देते हैं, इधर थर्टीन कर देते हैं, ठीक है, तो ये हो गया। इधर मान लो अब सेवन कर दे रहे हैं, इधर मान लो अब हम कर दे रहे हैं थ्री, ये हो गया फाइव, ये हो गया वन, ठीक है। तो, तो ये जो मैंने अभी ट्री बनाया है ये आपका एक बी एस टी का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो ये मान लो एक नोड हो गया, ठीक है, ये नोड है एट, तो इस नोड का लेफ्ट सब ट्री में, ठीक है, इस नोड का लेफ्ट सब ट्री यानी कि ये, इसमें आप जो भी वैल्यू देखोगे, ठीक है, कोई भी नोड का वैल्यू देख लो, चाहे इसका हो, चाहे इसका हो, चाहे इसका हो, इसका हो, इसका हो, ठीक है, सबका वैल्यू एट से कम है, दिख रहा है आपको। अगर, अगर, अगर आप इधर राइट में देखेंगे, ठीक है, और अगर आप इधर राइट में देखेंगे तो सारा नोड का वैल्यू, इसका, इसका, इसका सारा नोड का वैल्यू आपका एट से ग्रेटर है, ठीक है। वैसे ही आपका जैसे ये सिक्स ले लो, ठीक है, तो सिक्स में जब आप देखोगे तो इसका जो लेफ्ट सब ट्री में जितना भी वैल्यू है सब सिक्स से कम है, और राइट सब ट्री में जितना भी नोड है उसका वैल्यू सिक्स से ज़्यादा है। सेम चीज़ यहाँ ट्वेल्व हो गया, ठीक है, लेफ्ट तरफ कम वैल्यू वाला है, राइट तरफ ज़्यादा वैल्यू वाला है, ठीक है। फिर यहाँ थ्री का वैसे लेफ्ट तरफ कम वैल्यू है, राइट तरफ ज़्यादा वैल्यू वाला है, ठीक है। तो हर नोड में ये कंडीशन जो है वो सेटिस्फाई कर रहा है, तो ये हमारा एक बी एस टी कहलाएगा, ठीक है। तो ये तो बी एस टी हो गया। तो हमें करना क्या है आप देखते हैं। तो देखो हमें करना क्या है कि दोनों बी एस टी का जो वैल्यू सब है वो सॉर्टेड फॉर्म में चाहिए, यानी कि पहले स्मॉलर एलिमेंट उसके बाद ग्रेटर एलिमेंट, ठीक है। तो मान लो चलो अभी हमारे पास सिर्फ एक ही बी एस टी यानी कि ये वाला एक ट्री है, ठीक है। तो हमें क्या चाहिए, सबसे स्मॉलर एलिमेंट चाहिए। तो मैं एक चीज़ चाहूँगा आपको कि आप नोटिस करें कि सबसे स्मॉलर एलिमेंट आपको कहाँ पे मिल रहा है।
तो आप बोलें कि भैया यहाँ पे वन पे है, ठीक है, जो सबसे स्मॉलर एलिमेंट है ये वन पे है। ऐसा क्यों? क्योंकि बी एस टी में हम यही ना कर रहे हैं कि लेफ्ट तरफ हम स्मॉलर एलिमेंट को रखते चल जा रहे हैं, तो जितना हम लेफ्ट जाएंगे उतना हमें स्मॉलर एलिमेंट मिलेगा, ठीक है। तो सबसे लेफ्ट में हमारा जो सबसे स्मॉलर एलिमेंट मिला, ठीक है। इसके बाद इससे नेक्स्ट ग्रेटर कौन सा एलिमेंट है? इसका नेक्स्ट ग्रेटर है थ्री, यानी कि इसका रूट पे, ठीक है, इसका रूट पे है। और, और अगर और हम ऊपर जाएंगे, ठीक है, और हम ऊपर जाएंगे यानी कि रूट तरफ जाएंगे तो हमारा वैल्यू जो है वो और इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। लेकिन रूट से छोटा वैल्यू किधर है? रूट से छोटा वैल्यू है राइट तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे है, मतलब इसका रूट से छोटा वैल्यू यहाँ पे है, ठीक है। तो हमारा क्या हो जाएगा वन थ्री फाइव, ठीक है। पहले क्या, क्या कर रहे हैं, पहले हम यहाँ से यहाँ गए, फिर यहाँ गए, ठीक है। उसके बाद हम फिर ऊपर जाएंगे, तो ऊपर जाएंगे तो सिक्स मिलेगा। फिर हम क्या करेंगे, फिर हम नीचे आएंगे, तो इधर आए सेवन आए तो हमें सेवन मिल गया। फिर ऊपर गए तो क्या मिला हमें, एट मिल गया, ठीक है। फिर नीचे आए तो देखिए ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व से पहले किधर छोटा मिलेगा, उसका लेफ्ट तरफ मिलेगा, ठीक है। तो लेफ्ट तरफ इधर था तो ये नाइन हो गया। नाइन सब कहाँ गया, अब रूट का तरफ गए, यानी कि ट्वेल्व। अब ट्वेल्व से किधर आए, अब राइट का तरफ आए, ठीक है, तो थर्टीन। तो ये हमारा ऑर्डर हो गया, यानी कि सॉर्टेड फॉर्म में यही ना है। तो हम क्या कर रहे हैं, पहले हम लेफ्ट को एक्सप्लोर कर रहे हैं, फिर रूट पे जा रहे हैं, फिर राइट पे आ रहे हैं, ठीक है। अब जब ये पूरा का पूरा लेफ्ट सब ट्री हो चुका है, ठीक है, ये पूरा पूरा लेफ्ट सब ट्री हो चुका है, तो अब कहाँ गए, अब हम फिर रूट पे गए, इसका रूट पे, ठीक है, इसका रूट पे गए, फिर इसको एक्सप्लोर करने के बाद इधर आए तो ये राइट में आ गए, ठीक है। अब देखो, अब ये जो था, अब ये पूरा का पूरा लेफ्ट वाला जो ट्री है ये एक्सप्लोर हो चुका है। तो अब हम कहाँ पे जा रहे हैं, अब हम जा रहे हैं रूट पे, ठीक है, रूट हो गया। अब हम इसका राइट को एक्सप्लोर करेंगे। तो राइट का एक्सप्लोर करने से पहले, ये रूट को एक्सप्लोर करने से पहले हम क्या किए, इसका रूट को एक्सप्लोर किया, यानी कि लेफ्ट वाला जो, सॉरी रूट बोला मैंने, लेफ्ट का जो सब ट्री था उसको एक्सप्लोर किया, तो लेफ्ट तरफ आई यानी कि नाइन है, ठीक है। फिर इधर गए, नाइन के बाद कहाँ गए, ठीक है, नाइन के बाद हम वापस रूट पे गए हैं, उसके बाद हम राइट पे आए। तो बेसिकली हम कर क्या रहे हैं, पहले हम लेफ्ट को एक्सप्लोर कर रहे हैं, लेफ्ट एक्सप्लोर पूरा हो गया तो उसके बाद कहाँ गए, उसके बाद हम रूट पे गए हैं, ठीक है, रूट, रूट जब एक्सप्लोर हो चुका है तो उसके बाद हम राइट पे आए, ठीक है। तो ये चीज़ हम फॉलो कर रहे हैं। तो ये किस फॉर्म का ट्रेवर्सल है, अगर आप ध्यान से देखें, आप याद करें थोड़ा ट्रेवर्सल का टाइप होता है ना, इन ऑर्डर पोस्ट ऑर्डर, तो ये कौन सा ऑर्डर का ट्रेवर्सल है, अगर आप थोड़ा सोचिए, याद कीजिए। तो अगर आपको याद नहीं है तो मैं बता देता हूँ कि लेफ्ट टू रूट राइट जो है ये आपका इन ऑर्डर ट्रेवर्सल में आता है, ठीक है, इन ऑर्डर ट्रेवर्सल में आता है। तो इसमें हम क्या करते हैं कि पहले लेफ्ट को एक्सप्लोर करते हैं, फिर रूट को एक्सप्लोर करते हैं, फिर राइट को एक्सप्लोर करते हैं, ठीक है। तो एक चीज़ ये होता है कि बीएसटी में, ठीक है, जब भी हम बीएसटी में इन ऑर्डर ट्रेवर्सल लगाते हैं, ठीक है, इन ऑर्डर ट्रेवर्सल लगाते हैं तो हम, हमको उसका जो वो बीएसटी का सारा का सारा वैल्यू सॉर्टेड फॉर्म में मिल जाता है, यानी कि पहले छोटा रहेगा उसके बाद यहाँ पे लार्जर रहेगा, ठीक है। तो कोई भी बीएसटी पे आप जब इन ऑर्डर ट्रेवर्सल लगाएंगे तो आपको इस टाइप में सॉर्टेड वैल्यू मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे देखिए one three five six seven eight nine twelve thirteen, ठीक है, सॉर्टेड वे में। तो हमें यही करना है, हमें इन ऑर्डर ट्रेवर्सल का यूज़ करना है, ठीक है।
तो अब हम आगे क्या करेंगे, आइए वो जानते हैं। तो अब आइए ये दोनों बी एस टी लेते हैं, ठीक है, B S T one, B S T two, ये आपका वही एग्जाम्पल वाला ही है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया है कि देखो हमें जब इन दोनों, ये दोनों बी एस टी को मर्ज कर रहे हैं, ठीक है, तो हम क्या करेंगे कि सबसे पहले इस पर इन ऑर्डर ट्रेवर्सल लगाएंगे, फिर इस पर इन ऑर्डर ट्रेवर्सल लगाएंगे। तो आइए पहले इसको इस पर लगाते हैं इन ऑर्डर ट्रेवर्सल, ठीक है। तो इन ऑर्डर ट्रेवर्सल मतलब बी एस टी वन का इन ऑर्डर ट्रेवर्सल जब लगेगा तो इसका वैल्यू क्या आएगा, इसका वैल्यू आएगा आपका, सबसे पहले देखो आ, हम किधर जाते हैं, लेफ्ट की तरफ जाते हैं, तो इसको एक्सप्लोर करने से पहले, इसको एक्सप्लोर करने से पहले हम इस पे आएंगे, ठीक है। तो टू हो गया, टू होने के बाद आप कहाँ जाएंगे, इसका रूट पे, तो ये हो गया थ्री, थ्री के बाद कहाँ आएंगे, फोर पे, तो फोर, अब ऊपर गए, या लेफ्ट का पूरा पूरा एक्सप्लोर हो चुका है तो अब इधर है, ठीक है। तो अब रूट पे फिर क्या है, तो फिर यहाँ फाइव लिखेंगे। अब ये एक्सप्लोर हो चुका है तो अब राइट में आएंगे, तो राइट में सिर्फ ये है सिक्स, तो यहाँ सिक्स लिख दिए, ठीक है। तो ये बी एस टी वन का जो हमारा इन ऑर्डर ट्रेवर्सल किए तो हमारा ये वैल्यू आया, ठीक है, two three four five six. अब बी एस टी टू का, ठीक है, बी एस टी टू का करते हैं तो इसका क्या आता है, इसका आएगा हमारा, सबसे पहले क्या करेंगे लेफ्ट का, तो ये हो गया वन, लेफ्ट का हो गया, अब जाते हैं रूट पे, हो गया टू, ठीक है। अब नीचे आए तो ये राइट हो गया, तो ठीक है, तो इसका कुछ लेफ्ट में है नहीं, ठीक है, इसका कुछ लेफ्ट में है नहीं, तो इसका डायरेक्ट हम रूट पे जाएंगे, तो ये हो गया थ्री। अब नीचे आए, ठीक है, तो इसको एक्सप्लोर करने से पहले हम आएंगे नीचे लेफ्ट में, तो ये सिक्स हो गया, ठीक है। सिक्स के बाद ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा सेवन, ठीक है। तो ये देखो क्या गया, one two three, one two three six seven, ठीक है, सिक्स सेवन। तो जब हम इन दोनों पे इन ऑर्डर ट्रेवर्सल लगाए, ठीक है, तो हमारा ये वैल्यू आ गया। अगर हम इन दोनों को एक वेक्टर के फॉर्म में स्टोर कर लें, यानी कि वेक्टर वन क्या हो गया, वेक्टर वन हो गया हमारा two three four five six, ठीक है। और वेक्टर टू क्या हो गया, वेक्टर टू हो गया हमारा one two three six seven, ठीक है। अगर अब आप देखिए कि हमें यही सारे एलिमेंट को, ठीक है, हमें यही सारे एलिमेंट को हमें एक वेक्टर में मर्ज करके ही उसको रिटर्न करना है, जो कि सॉर्टेड होना चाहिए, ठीक है। तो ये दोनों तो पहले से ही सॉर्टेड है, ठीक है, ये दोनों आपका वेक्टर जो है, ये दोनों आपका पहले से ही सॉर्टेड है, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं, अब अब हम हम अपना क्वेश्चन को इसमें चेंज कर सकते हैं कि merge two vectors in sorted form, ठीक है, merge two sorted vectors in sorted form. तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए पहला पॉइंटर यहाँ रखेंगे, नेक्स्ट और एक पॉइंटर यहाँ रखेंगे, ठीक है, इसका एक पॉइंटर, इसका एक पॉइंटर। ये क्या हो गया, ये आपका वेक्टर वन है, ये वेक्टर टू है, इसको हम वेक्टर थ्री यानी कि आंसर वेक्टर में हम मर्ज करेंगे। तो हमें क्योंकि पता है कि ये दोनों सॉर्टेड है, ठीक है, तो इसका हम इस्तेमाल करेंगे। क्या करेंगे, एक एक पॉइंटर यहाँ रख दिए। अब कंपेयर करेंगे, क्या वेक्टर वन का ये पॉइंटर वाला इंडेक्स और वेक्टर टू का ये पॉइंटर वाला इंडेक्स कौन छोटा है, तो पता चला कि वन छोटा है, है ना। तो यहाँ पे वन लिखे और यहाँ से पॉइंटर को आगे बढ़ा दिए, तो हमारा पॉइंटर यहाँ आ गया। अब कंपेयर करेंगे तो ये टू है, ये टू है, तो अब हम किसी को भी ले सकते हैं, तो चलो इसी को ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ टू लिख दिए, तो ये पॉइंटर को आगे बढ़ा दिए, ठीक है। अब यहाँ आ गया, अब फिर कंपेयर होगा, ये पॉइंटर वाला ये पॉइंटर वाला वैल्यू, तो देखिए ये छोटा है तो यहाँ लिख दिए, ठीक है।
तो टू यहाँ हो गया तो इधर हो गया, अब ये इधर आ गया, ठीक है। अब ये थ्री थ्री दोनों है तो चलो इसी को ले लेते हैं, तो ये इधर हो गया, पॉइंटर आगे बढ़ गया। अब यहाँ पे थ्री और सिक्स है तो कौन छोटा है, थ्री है, तो थ्री लिख दिए, इसको आगे बढ़ा दो। अब सिक्स और फोर है तो फोर छोटा है तो इसको आगे बढ़ा दो। अब सिक्स और फाइव है तो फाइव छोटा है तो इसको घुसा दो, ठीक है, यहाँ फाइव था। अब कहाँ है, अब सिक्स और सिक्स है तो चलो इसको ले लेते हैं, तो इसको आगे बढ़ा दिया, ठीक है, तो यहाँ सिक्स आ गया। अब सिक्स और सेवन है तो सिक्स हो गया क्योंकि ये छोटा था। अब ये तो ख़त्म हो गया, हमारा वेक्टर के बाहर आ गया। और यहाँ सेवन है, ठीक है, यहाँ सेवन तो यहाँ पे चुपचाप सेवन लिख दिया, ये भी वेक्टर के बाहर आ गया। तो दोनों हमारा पूरा का पूरा जो वेक्टर का दोनों जो वैल्यू था हमने सबको एक एक करके इसमें घुसा दिया। तो हमारा आंसर कितना आया, one two two three three four five six six seven, ठीक है। तो यहाँ देखें आप हमारा आंसर कितना था, one two two three three four five six six seven, ठीक है। तो बेसिकली हमने क्या किया, ये दोनों बी एस टी पे इन ऑर्डर ट्रेवर्सल लगाया, ठीक है, इन ऑर्डर ट्रेवर्सल लगाया तो हमको सॉर्टेड फॉर्म में मिल गया उसका एलिमेंट, ठीक है। अब हमने क्या किया कि हमने क्वेश्चन को अब ये बना लिया है कि merge two sorted vectors in one vector, ठीक है। तो इस टाइप से पॉइंटर, टू पॉइंटर की मदद से हमने कंपेयर कर करके इंसर्ट करते गया, ठीक है। मान लो अगर ये वैल्यू इंसर्ट हुआ तो इसका पॉइंटर आगे बढ़ा दिया, फिर ये वैल्यू इंसर्ट हुआ इसका पॉइंटर आगे बढ़ा दिया। तो ऐसे कर करके हमने सब जो पूरा का पूरा वैल्यू था उसको इस वेक्टर में, ठीक है, इस वेक्टर में हमने इंसर्ट कर लिया। तो ये था। तो तो ये तो एक अप्रोच हो गया, ठीक है, सिंपल सा छोटा सा, कोई एकदम टेंशन की बात नहीं है। इसका कोड देखना तो आई मैं इसका कोड दिखा देता हूँ। तो देखो भैया ये रहा इसका कोड। हमने क्या किया है कि तीन बना लिया, टी वन टी टू और का आंसर। टी वन में हमने इन ऑर्डर करके टी वन में सारा का सारा वैल्यू, ठीक है, यहाँ पे देखो हमने क्या किया है कि यहाँ टी वन को पास किया है, उसका जो एड्रेस है वो पास किया है। तो जो यहाँ पे चेंज हो गया टी वन में वो यहाँ पे भी पूरा मतलब चेंज होते जाएगा, ठीक है। तो हमने क्या किया कि इन ऑर्डर ट्रेवर्सल लगाया है पहला रूट वन यानी कि बी एस टी वन में, फिर इन ऑर्डर ट्रेवर्सल लगाया है बी एस टी टू में। तो ये देखो ये टी टू, तो टी वन में हमारा जो इन ऑर्डर ट्रेवर्सल रहेगा यानी कि सॉर्टेड फॉर्म में जो बी एस टी वन का वैल्यू सब रहेगा वो आ जाएगा, टी टू में हमारा बी एस टी टू का वैल्यू सब आ जाएगा। अब क्या किए, अब दो पॉइंटर बना लिया पी वन और पी टू, ठीक है, ये वही चीज़ है जो यहाँ पे पॉइंटर बना था ना, एक पॉइंटर यहाँ है एक पॉइंटर यहाँ है, तो स्टार्टिंग में पॉइंटर लगा दिया दोनों को और लास्ट में सिर्फ इंट मैक्स कर लिया। ये किस काम का आएगा ये बाद बाद में बताता हूँ, ठीक है। ये खाली ईजी इंप्लीमेंटेशन के लिए, ऐसा कोई काम नहीं है ऐसे। क्या किया कि वाइल तब तक चलाना है जब तक पी वन का साइज टी वन का साइज माइनस वन तक रहे और ठीक है पी टू का साइज, मतलब जब तक सारा का सारा यहाँ पे एलिमेंट सब जो है, ठीक है, जितना भी सारा का सारा एलिमेंट है सबको हम इंसर्ट ना कर दे तब तक चलेगा, ठीक है। पी वन देखो ये हमारा टी वन है, ये हमारा टी टू है, ठीक है। हमने क्या किया है कि यहाँ पे एक इंट मैक्स घुसा दिया, एक इंट मैक्स घुसा दिया, ठीक है। तो ये वेक्टर का जो पूरा साइज़ होगा, ठीक है, ये वेक्टर का जो पूरा साइज़ होगा, हमें यहाँ तक ही काम है, ठीक है, हमें सिर्फ यहाँ तक ही काम है, इसका भी यहाँ तक काम है, इसीलिए ये काम कर रहे हैं कि माइनस वन तक हम चला रहे हैं, ठीक है, पी वन पी टू को।
अगर टी वन वाला छोटा है, ठीक है, अगर T one of P one, ठीक है, T one of P one छोटा है तो हम T one of P one को पुश कर रहे हैं और पी वन प्लस प्लस कर दे रहे हैं, यानी कि ये दोनों कंपेयर हुआ होगा, ठीक है। अगर ये छोटा मिला तो इसको इंसर्ट कर दे रहे हैं वेक्टर में, मतलब आंसर वेक्टर में, और फिर ये पॉइंटर को हम आगे बढ़ा दे रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हो रहा है, आ, तो ये चीज़ हो रहा है। नहीं तो हम किसको घुसा दे रहे हैं, P T two of P two, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया, इक्वल भी रहे तब भी ये पी टू वाला काम करेगा, तो यही चीज़ हो रहा है। अभी इंट मैक्स का काम क्या होगा कि देखो जब, जब हम ये पूरा का पूरा सब मान लो ये, ये वेक्टर का, ठीक है, सारा का सारा हमने इंसर्ट कर दिया, तो सारा का सारा इंसर्ट होगा तो फिर भी आके यहाँ पे पी वन प्लस प्लस होगा, है ना, पी वन प्लस प्लस हुआ तो ये यहाँ पे आके चल जाएगा, ठीक है। अब, अब हम नहीं चाहते हैं कि ये देखो अब ये तो ख़त्म हो गया, ठीक है, हम चाहेंगे कि सिर्फ इसी का हम सारा का सारा एलिमेंट को इंसर्ट करें, ठीक है। तो ये क्या होगा, ये हो गया हमारा यहाँ पे रहेगा, बार बार कंपेयर होगा टी टू, ठीक है, T two of P two, ठीक है, इससे इसका वैल्यू सबसे कंपेयर होगा किसका, इंट मैक्स से, तो हमेशा ये T two of P two छोटा पाया जाएगा, तो इसका वैल्यू एक एक करके पुश होता चल जाएगा, ठीक है। तो यही चीज़ हो रहा है, सिर्फ ईजी इंप्लीमेंटेशन के लिए हमने ये इस्तेमाल किया है, ठीक है। और लास्ट में हम क्या कर रहे हैं, रिटर्न हम आंसर कर दे रहे हैं, तो यही था। तो ये कोड का आपका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितना हो जाएगा, ये कोड का आपका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगा। देखो हम, हम क्या कर रहे हैं, हम पहले जो बी एस टी वन है उस पर एक बार ट्रेवर्स कर रहे हैं और बी एस टी टू पे एक बार ट्रेवर्स कर रहे हैं, ठीक है। तो इन ऑर्डर ट्रेवर्सल का आपका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होता है ओ ऑफ एन, ठीक है, ओ ऑफ एन होता है। तो जो पहला बी एस टी उसका साइज़ एन है, जो सेकंड बी एस टी उसका साइज़ एम है, ठीक है। तो हमारा टोटल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितना हो गया, O of N plus M, ये हो गया आपका किसका, ये आपका ट्रेवर्सल का हो गया, ठीक है। और फिर एक बार हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे फिर O of N plus M चला दे रहे हैं, ठीक है, तब तक चलेगा ना, तो O of N plus M हो जाएगा। तो ये कितना हो गया, ये आपका हो गया O of two into N plus M. तो इसको जब हम बेसिक रिड्यूस करके लिखें तो क्या हो जाएगा, O of N plus M हो जाएगा, ठीक है। तो ये कोड का आपका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो गया O of N plus M, ठीक है। और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो जाएगा, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी में हम लोग क्या क्या बना रहे हैं, एक हम लोग टी वन बना रहे हैं, एक टी टू बना रहे हैं। टी टू, टी वन का साइज़ होगा एन, टी टू का साइज़ होगा एम, ठीक है। और इसका क्या साइज़ हो जाएगा, इसका साइज़ होगा एन प्लस एम। तो ये भी आपका और कुछ नहीं, ये भी आपका हो गया O of two into N plus M, ठीक है। तो इसका भी रिड्यूस करके लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, O of N plus M, ठीक है। तो ये हो गया। तो यही सिंपल सा था, ज़्यादा कुछ करना नहीं था इसमें, तो यही था। तो आज के वीडियो में तो इतना ही, तब तक धन्यवाद, ध्यान रखें, सेफ रहे, मिलते हैं अगले वीडियो में। और अगर जी एफ जी से कोई कोर्स लेना चाहें तो आप S K S A M A G F G ये कूपन यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आपको एक्स्ट्रा फ्लैट टेन परसेंट और ऑफ होगा, ठीक है, जितना पहले से डिस्काउंट रहेगा उसमें से और टेन परसेंट और ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो आप ये कूपन यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे courses चाहे आपको डी एस ए सीखना हो या इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन करना हो, आप चेक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में तो इतना ही था, तब तक धन्यवाद, ध्यान रखिए, सेफ रहे, मिलते हैं अगले वीडियो में, bye bye.
Hi, I am Sandeep Jain and in this video I'll be explaining what is Geeks Classes Live.
Geeks Classes Live is an in-depth live course to strengthen your DSA skills and to help you in getting a job at a top product-based company. This course is curated and mentored by industry experts, people who have themselves cracked such interviews. In this course, we are going to teach you analysis of algorithms, arrays, searching, sorting, hashing, and all other topics which are required for your DSA interview preparation. You will be having live classes, assessment tests, practice questions, and my detailed pre-recorded videos. Duration of this course is 8 weeks. As it is a live class, please do not hesitate to ask your doubts. We will be happy to help you along the way. Also, you may attend these classes from any geographical location. So looking forward to see you people from a number of cities.